नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आपका विंध्या टाइम्स में रीवा में सनिवार को दो पक्षों के भी जम कर लादखूसे और पत्थर चले जिसमें एक व्यक्ति का सिर्फट गया मारपीट में घायल पती पत्नी सिविल लाइन थाने पहुँचे जिसके कुछ ही देर बाद दूतरा पक्ष भी थाने पहुच गया जहां दोनों पक्षों ने थाने पहुच कर सिकायद दर्च कराई घटना में लहू लुहान हुए व्यक्ति ने बताया कि पूरा विवाद भंडारे में पूरी मांगने को लेकर हुआ था घायल हुए व्यक्ति का नाम राजाराम उपाध्याय है उन्होंने बताया कि भंडारे में पूरी मांगा था जिस पर चंदन और कुंदन ने हमला कर मेरा सिर्फ उड़ दिया जिसके बाद मैं अपनी पतिनी गुडिया उपाध्याय के साथ थाने पहुचा मैंने मामले के सिकायद सिविल लाइन थाने में दर्च कराई है घटना में मेरे सिर पर काफी चोट आई है जिसकी वज़े से काफी खून भी पह गया है पलिस के मताबिक थाने में दोनों पक्षे सिकायद लेकर पहुचे थे दोनों की तरफ से सिकायत आवेदन पत्र प्राप्थ हुए हैं जहां अब पूरे मामले की जाच की जा रही है यह बताओ किसी जाच को लेके मार पीट हुए आप लोग कुछ नहीं को लिए चमारिन बोलके मानने लगे पथरा कौन मारा है लपट के चंदन कुंदन किस बात को लेके मारे आइसे ही कोई बात नहीं वहां एक लड़की बैठी थी भी खारें वहां पे आया कि उन्हें के वह लगे लगे साथ भी मार पीट करी है हाँ वहां लड़की थी उससे बोले कि तैखा वाब पूरी और वहलुआ सबजी चोटी जाता है हम वहां मंदी तरह पाइते थे फिर गोड़ी चमारिन बोलके मानने लगे किते लोग से मानने लिए वह दोनों भाई आ गये ते चंदन हमार राता पिर चंदन भी आके पकड़के दोका मारे है और दोनों जूरबा है आपका क्या नाम है हमारा राजा राम उपद्ध्या है यह पास हुई है मंदिर संकर्टी के मंदिर में यह कोठी कंपाउंड कंदर हमारी फूल की दुकान है सगुन प्लाव को भी मारे हां इस दो तीन बारा के सोनी को भी मारा है वहीं पर भी खारी एक सोनी है वहां क्या करते हैं हम फूल की दुकान करते हैं